Hello and welcome great academy के ऑनलाइन पोर्टल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है MD Shami. ये सीआरएम का आठवां लेक्चर है जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें हम लोग जितने भी सीआरएम कंपनीज हैं उसकी सीईओ के बारे में पढ़ने वाले हैं, फाउंडर कौन है, किस ईयर में फाउंड किया गया, उनका हेडक्वार्टर कहाँ है। तो इन सारी चीज़ों को समझने के लिए पिछले लेक्चर्स को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है बच्चों। तो प्लीज़ आपसे मैं ये कह रहा हूँ कि पिछले लेक्चर्स को आप लोग देख के आइए, क्योंकि स्पेशली जो मैं आरएफएम मॉडल आप लोग को पढ़ाने वाला हूँ, जिसमें हम लोग सीआरएम का सॉफ्टवेयर में यूज करेंगे ताकि हम लोग कस्टमर का सिलेक्शन कर सकें, किस तरह से हम लोग मार्केटिंग करते हैं, कौन सा हमारे बिजनेस के लिए कस्टमर अफेक्टिव कस्टमर है, क्योंकि मार्केटिंग में ये पॉलिसी फॉलो की जाती है, मार्केटिंग एज है वो कि 80% percent of your business is done by 20% percent of customer, यानी कि 20% कस्टमर जो आपके पास रिटेन रहते हैं वही आपके 80% बिजनेस को चलाते हैं। तो इन सारी चीज़ों का डिटेल समझने के लिए पिछले लेक्चर्स को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। जो भी कंटेंट्स हम आप लोगों के लिए लेके आ रहे हैं ये बहुत ही रिसर्च करके बनाते हैं बच्चों, ताकि आपका सिलेक्शन हो सके। और हम ये चाहते हैं कि जो बच्चे हमारे चैनल को फॉलो कर रहे हैं, हमारे चैनल से तैयारी कर रहे हैं, वो सेलेक्ट हो जाए। और जो ये मैं देखता हूँ कि जो चैनल्स और भी चैनल्स हैं ये हमारे कंटेंट को कॉपी कर रहे हैं, तो बच्चों जब आप लोग हमसे पीडीएफ मांगते हैं इसलिए हम आपको देने में लेट करते हैं। तो उन चैनल्स और उन टीचर से आप लोग सतर्क हो जाइए, क्योंकि जो हमारे कंटेंट्स को कॉपी करते हैं बच्चों हमें बहुत ही बुरा लगता है, लेकिन फिर भी हम लोग टॉपिक्स के ऊपर रिसर्च करके आप लोग के लिए प्रिस्क्राइब कंटेंट्स लेके आते हैं ताकि आपका टाइम बच सके। क्योंकि जो आपका ये चैनल्स हमारे कंटेंट को कॉपी करते हैं वो छः लेक्चर्स में आपको ये कंटेंट्स देंगे, लेकिन हम आपको एक ही लेक्चर में ये कंटेंट दे रहे हैं ताकि आपका टाइम बच सके, क्योंकि एग्जामिनेशन में आपको अच्छा परफॉर्म करना है। और मैं ये 100% दावा करता हूं कि जो भी कंटेंट मैं ये बना रहा हूं और आप लोगों को दे रहा हूं, सारे क्वेश्चंस आपके इसी में से आएंगे, कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है। ना ही हमको पीएचडी करना है इस सीआरएम में और ना ही मैं आप लोगों को करवा रहा हूं। बस जो टॉपिक्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है आपको वो पढ़ के जाना है, और previous year क्वेश्चंस को सारा हमने खंगाल के आपके लिए question बनाया है, तो सारे क्वेश्चंस यहीं से आएंगे बच्चों। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे, और हो सके तो वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आपको ये मालूम चल सके कि कौन किस तरीके की तैयारी कर रहा है। लेक्चर्स के एक एक पॉइंट को आप लोग ध्यान दीजिएगा, स्किप नहीं करिएगा। अगर आप लोग स्किप करते हैं तो आपका नंबर का लॉस हो सकता है। इन बातों को आप लोग ध्यान रखा करिए।
तो देखिए, पहला टॉपिक है software CRM based companies. CRM के सेकेंड लेक्चर में मैंने आपको डिटेल में बताया हिस्ट्री ऑफ सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और मोबाइल एप्लीकेशंस के बारे में। यहाँ हम लोग पढ़ेंगे कि किस कंपनी का किसने फाउंड किया, किस ईयर में फाउंड किया और इसके सीईओ कौन है और कंपनीज का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है बच्चों क्योंकि dfccil के previous year में ये इससे क्वेश्चंस पूछा जा चुका है कि सेल्सफोर्स डॉट कॉम का सीईओ कौन है। और अगर हम लोग पीएसयूज के एग्जाम्स को देखें, कोल इंडिया सेल हो गया या एमबीए हो गया, इसमें previous ईयर्स में इससे क्वेश्चंस आते हैं। तो पहला कंपनी जो है सेल्सफोर्स डॉट कॉम, तो सेल्सफोर्स के बारे में सीआरएम के सेवन लेक्चर में मैंने आपको डिटेल में बताया। यहाँ पे हम लोग जानेंगे कि इसका फाउंडेशन किस ईयर में किया गया था। 1999 में इसका फाउंडेशन किया गया था बच्चों। और जो इसके फाउंडर थे पार्कर हैरिस, इन्होंने इसका फाउंडेशन किया था। और जो इसके सीईओ हैं मार्क बेनियोफ, और इसका हेडक्वार्टर जो है कैलिफोर्निया में है। तो मार्क बेनियोफ के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है कि ये ओरेकल कंपनी में काम करते थे और बाद में इन्होंने कंपनी को छोड़ के अलग से कंपनी बना ली सेल्सफोर्स डॉट कॉम। तो ओरेकल कंपनी जो है ये बहुत ही पुरानी कंपनी है, 1977 में ये बनी थी कंपनी। लैरी एलिसन ने इस कंपनी का फाउंडेशन किया था बॉब माइनर और एडी ओट्स से मिलकर। और इसके सीईओ, सीईओ जो है वो लैरी एलिसन है और इसका हेडक्वार्टर जो है टेक्सास यूएसए में है। ओरेकल जो है बच्चों ये बहुत ही अच्छी सॉफ्टवेयर्स को बनाती है, जो बहुत ही बेस्ट सॉफ्टवेयर्स होते हैं सीआरएम के बेस्ट। और इसका जो पहले नाम था वो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लेबोरेटरी था एसडीएल, और 1983 में इसका नाम चेंज करके ओरेकल कर दिया गया। अगली जो कंपनी है सैप, इसके बारे में आप लोग नहीं सुने होंगे तो यहाँ पे हम लोग इस कंपनी को देख लेंगे। इसका जो फाउंडेशन है फर्स्ट अप्रैल 1972 में हुआ था। इसके जो फाउंडर हैं Dietmar Hopp, Hasso Plattner, Klaus Richira and Klaus Wellenreuther, ये सारे इनके फाउंडर हैं। अगर ये ब-, नाम आप लोगों को याद नहीं है तो सिर्फ आप लोग डायमाटर हॉप को याद रखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्होंने सबके साथ मिलके इस कंपनी का फाउंडेशन किया था। और इसके जो सीईओ हैं क्रिश्चियन क्लैन, इसको तो आप लोग याद ही रखिए। और इनका जो हेडक्वार्टर है वाल्डॉर्फ जर्मनी में है। और नेक्स्ट जो कंपनी है ब्रिटिश 24, ब्रिटिश 24 के आप लोग ऐड देखते होंगे, इसके बारे में आप लोग सुने होंगे। ये बहुत ही लेटेस्ट कंपनी है जो कि 2012 में बनी है और सर्गी रिजिकोव, रिजिकोव के द्वारा बनाया गया है और इसके सीईओ भी यही हैं। इसका जो हेडक्वार्टर है वो अलेक्जेंड्रिया वर्जीनिया यूएसए में है।
ब्रिटिश 24 जो है ब्रिटिश 24 विकीपीडिया को सपोर्ट करता है, यानी कि अगर हमको विकीपीडिया में कोई भी कंटेंट सर्च करना है तो ब्रिटिश 24 ऑटोमेटिकली डायरेक्ट कंटेंट्स को दे देता है, जो कि हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल है। तो ब्रिटिश 24 जो है वो विकीपीडिया में कंटेंट्स को सर्च करने के लिए हेल्प करता है। अगला जो कंपनी है आईबीएम, इसके बारे में सभी जानते होंगे, सभी बच्चों ने आईबीएम कंपनी के बारे में सुन रखा होगा। तो आईबीएम जो सॉफ्टवेयर का डेवलपमेंट की थी आईबीएम मार्केटिंग क्लाउड, जो कि सीआरएम बेस्ड सॉफ्टवेयर है, और इसका जो पहले नाम था वो सिल्वर पॉप था और इसको खरीद लिया गया था और इसका नाम आईबीएम मार्केटिंग क्लाउड रख दिया गया। ये आईबीएम जो है सिक्सटीन्थ जून 1911 में इसका फाउंडेशन हुआ था और चार्ल्स रेनॉल्ड फ्लिंट के द्वारा किया गया था। और इसके जो सीईओ हैं अरविंद कृष्णा, इसके बारे में आप लोग जानते होंगे क्योंकि ये इंडियन है, न्यूज़ में भी इसके बारे में आते रहता है। और इसका हेडक्वार्टर जो है अरमोंक न्यूयॉर्क यूएसए में मौजूद है। देखिए अगला टॉपिक है आईटी सीआरएम बेस्ड कंपनीज। तो जो भी आईटी कंपनीज हैं जिन्होंने सीआरएम बेस्ड सॉफ्टवेयर को डेवलप किया है उसके बारे में हम लोग यहाँ पढ़ेंगे। तो पहला कंपनी जो है माइक्रोसॉफ्ट, इसके बारे में सभी बच्चे जानते होंगे क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट द्वारा जो भी एप्लीकेशन इन्होंने लॉन्च किया है सभी बच्चे ने डेस्कटॉप, लैपटॉप में इसका इस्तेमाल किया है और मोबाइल में भी इसका आप लोग इस्तेमाल करते हैं। जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस नाम का एप्लीकेशन आता है और भी इनके द्वारा एप्लीकेशंस बनाए गए हैं जिसका आप लोग इस्तेमाल कर चुके हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट जो है ये फोर्थ अप्रैल 1975 में फाउंड किया गया था Bill Gates and Paul Allen के द्वारा। और इसके जो सीईओ हैं सत्य नडेला जी, इसके बारे में भी आप लोग जानते होंगे क्योंकि ये इंडियन हैं और न्यूज़ में भी इसके बारे में आता है बच्चों। और इसका जो हेडक्वार्टर है रेडमोंड वाशिंगटन यूएसए में मौजूद है। इन्होंने जो सॉफ्टवेयर बनाया था माइक्रोसॉफ्ट ने सीआरएम पे बेस्ड माइक्रोसॉफ्ट डायनामिक्स 365, इसको आप लोग याद रखिएगा, ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों। अगला जो कंपनी है एडोब, तो एडोब का भी आप लोग इस्तेमाल कर चुके हैं। जो एडोब सॉफ्टवेयर बनाती है, एडोब फोटोशॉप, एडोब रीडर हो गया, एडोब एक्रोबेट, इन सभी सॉफ्टवेयर का आप लोगों ने इस्तेमाल किया होगा। और एडोब का जो फाउंडेशन है वो 1982 में किया गया था John Warnock and Charles Geschke के द्वारा। और इसके जो सीईओ हैं शांतनु नारायण, इसके बारे में भी आप लोग जानते होंगे, ये भी इंडियन है। और जो इसका हेडक्वार्टर है सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूएसए में है। और इसके द्वारा जो सीआरएम बेस्ड सॉफ्टवेयर बनाया गया था एडोब्स मार्केटिंग क्लाउड उसका नाम है, इसको आप लोग याद रखिएगा। अगला जो कंपनी है गूगल, गूगल का जो फाउंडेशन है वो फोर्थ सितंबर 1998 में किया गया था Larry Page and Sergey Brin के द्वारा। इसके जो सीईओ हैं वो एलन ट्रेफलर हैं और इसका जो हेडक्वार्टर है बच्चों वो माउंटेन व्यू कैलिफोर्निया यूएसए में मौजूद है। गूगल का ऑफिशियल कोई सीआरएम सॉफ्टवेयर नहीं है, लेकिन जो जी सूट है और स्ट्रिक्ट सीआरएम है, इस गूगल के कोलैबोरेशंस के द्वारा ये सॉफ्टवेयर बनाए गए हैं। जैसे अगर हमको अगर 50 जीमेल्स या 100 जीमेल को अगर मैनेज करना है उसके आईडी पासवर्ड एक एक चीज़ों को, तो जी सूट्स के द्वारा हम लोग ये काम कर सकते हैं। अगली कंपनी जो है टीसीएस। टीसीएस के बारे में आप लोग जानते होंगे, हर बच्चे को पता है टीसीएस के बारे में, कंपनी के बारे में, क्योंकि ये इंडियन कंपनी है। फर्स्ट अप्रैल 1968 में इसका फाउंडेशन किया गया था फकीर चंद कोहली और JRD Tata and Tata sons के द्वारा। इसके जो सीईओ हैं राजेश गोपीनाथ हैं और इनका जो हेडक्वार्टर है टीसीएस का मुंबई महाराष्ट्र इंडिया में मौजूद है। इसका जो सीआरएम बेस्ड सॉफ्टवेयर है टीसीएस आयोन नाम का सॉफ्टवेयर है जो कि टोटली सीआरएम बेस्ड है। और आयोन डिजिटल जोन में आपने कई सारे एग्जाम्स दिए होंगे जो कि टीसीएस के द्वारा बनाया गया है। इसमें एग्जामिनेशन कंट्रोल कैपेबिलिटी है, इसलिए आपका जो एग्जामिनेशन होता है वो आयोन डिजिटल सेंटर पे दिया जाता है। देखिए अब हम लोग पढ़ेंगे mobile app CRM based companies, जो कि मोबाइल्स में बहुत ही इफिशिएंटली वर्क करता है। अपने बिजनेस को हम एक ऐप के जरिए पूरा कंट्रोल कर सकते हैं। वीडियो सीआरएम के सेकेंड लेक्चर में मैंने आपको डिटेल में बताया था, जो भी मोबाइल ऐप का लॉन्चिंग हुआ था सॉफ्टवेयर्स का, सारे ऐप्स के बारे में मैंने आपको वहां बताया है। यहाँ पे हम लोग किस ईयर में लॉन्च किया गया था, किसने फाउंड किया है और इसकी सीईओ कौन है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। पहली जो कंपनी है जेंडेक्स, ये 2007 में बनाई गई थी मिकेल सावने, मॉर्टन प्रीमदाही एंड अलेक्जेंडर अघासीपौर के द्वारा। और इसके जो सीईओ हैं मिकेल सावने हैं और इसका जो हेडक्वार्टर है सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूएसए में मौजूद है। अगर इसके फाउंडर का नाम बच्चों आप लोग को याद नहीं हो रहा है तो एक आसान ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ, इसके द्वारा आप लोग इसको याद रख लीजिएगा। Mikkel Morten Alex, Mikkel Morten Alex, ताकि आप लोग को एग्जाम में अगर question आता है तो आप लोग इसका आंसर देखते ही दे सकें। ये फाउंडर आपको याद होना चाहिए। अगला जो मोबाइल ऐप है शुगर सीआरएम। शुगर सीआरएम के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये फर्स्ट मोबाइल ऐप है जिसका लॉन्चिंग किया गया था। इसके बारे में मैंने सेकंड लेक्चर में बताया है आपको। शुगर सीआरएम 2004 में लॉन्च हुआ था जॉन रॉबर्ट्स के द्वारा और इसके जो सीईओ हैं ग्रेग चार्ल्टन और इसका जो हेडक्वार्टर है वो क्यूपर्टिनो कैलिफोर्निया यूएसए में मौजूद है। अगला जो मोबाइल ऐप है पेगा सिस्टम। पेगा सिस्टम जो है बच्चों, इसके बारे में आप लोगों ने नहीं सुना होगा तो यहाँ पे हम लोग इसको याद कर लेंगे और देख लेंगे।
1983 में इसका फाउंडेशन हुआ था। एलन ट्रेफलर ने इसको फाउंड किया है और इसकी सीईओ भी एलन ट्रेफलर हैं। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कैम्ब्रिज मैसाचुसेट्स यूएसए में है। अगला जो मोबाइल ऐप है बच्चों, जेनेसिस। जेनेसिस जो है 1990 में बना था George Shankman and Alex Milosevski के द्वारा, और इसके जो सीईओ हैं वो टोनी बीट्स, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो डाली सिटी कैलिफोर्निया यूएसए में मौजूद है। जेनेसिस जो है बच्चों, इसके फाउंडर को याद करना भी आसान है। देखिए सेंकमैन जो लास्ट जनरेशन का सुपर हीरो था शक्तिमान, उसके द्वारा भी आप लोग याद रख सकते हैं सेंकमैन। इसको याद करना इसलिए ज़रूरी है बच्चों ताकि अगर आपके एग्जाम में question आए तो डायरेक्टली आप लोग देखते ही टिक मार सकें। तो जॉर्जरी सेंकमैन एंड एलेक मिलोस्वेस्की ये इसके फाउंडर हैं। अगला मोबाइल ऐप है जोहो कॉर्पोरेशन। तो जोहो कॉर्पोरेशन और हब स्पॉट, पाइप ड्राइव जितने भी मोबाइल ऐप हैं इसके बारे में मैंने सेकेंड लेक्चर में बता चुका हूं आप लोगों को डिटेल में। यहाँ पे हम लोग इसके सीईओ और फाउंडर कौन है और हेडक्वार्टर कहाँ है इसके बारे में जानेंगे। तो जोहो कॉर्पोरेशन जो है 1996 से 2009 तक इसका जो नाम है वो एडवेंट नेट इनकॉर्पोरेशंस था और इसको चेंज करके जोहो कॉर्पोरेशंस रख दिया गया, जो कि 2009 में किया गया। और जो इसका फाउंडेशन है वो सेवनटीन्थ मार्च 1996 में किया गया था। इसके फाउंडर जो हैं श्रीधर वेम्बू एंड टोनी थॉमसन हैं, जो कि इंडियन हैं, और जो इसके सीईओ हैं श्रीधर वेम्बू हैं। इसका हेडक्वार्टर चेन्नई तमिलनाडु इंडिया में मौजूद है। ये जो है जोहो कॉर्पोरेशन ऑफिस सूट को सपोर्ट करता है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला जो मोबाइल ऐप है हब स्पॉट। हब स्पॉट 2006 में बना था, जून 2006 में धर्मेश शाह और ब्रायन हेलिंगन के द्वारा। और इसके जो सीईओ हैं वो यामिनी रंगन, जो कि सेवेंथ सितंबर 2021 से अपने वर्क में आने वाली हैं, इफेक्टिव होने वाली हैं। अभी जो करेंटली जो इसके सीईओ हैं वो ब्रायन हेलिंगन हैं, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। तो सेवन सितंबर से चेंज हो जाएगा। और जो इसके हेडक्वार्टर हैं कैम्ब्रिज मैसाचुसेट्स यूनाइटेड स्टेट में मौजूद है। अगला जो मोबाइल ऐप है बच्चों कीप। कीप के बारे में आप लोगों ने नहीं सुना होगा तो यहाँ हम लोग देख लेंगे। ये 2001 में बनाया गया और इसको बनाने वाले जो थे वो brothers Scott and Eric Martineau के द्वारा बनाया गया। और इसके जो सीईओ हैं क्लेट मास्क हैं। और इसका जो हेडक्वार्टर है बच्चों वो चैंडलर एरिजोना यूनाइटेड स्टेट्स में मौजूद है।
अगला जो मोबाइल ऐप है पाइप ड्राइव, ये 2010 में बनाया गया। टीनो रिन, उर्मस पुडे, रैंगर नारसास, मार्टिन हैंक एंड मार्टिन ताजूर के द्वारा। और इसके जो सीईओ हैं डोमिनिक एलॉन हैं। इसका headquarter Tallinn Estonia and New York City United State में मौजूद है। इसके फाउंडर कई सारे हैं बच्चों, तो इसको याद रखने में आपको दिक्कत होगा, लेकिन ये दो नाम को आप लोग जरूर याद रखिएगा, टीमो रेन और उर्मस पुडे, ये इंपॉर्टेंट हैं। इसके साथ में मिलके इन्होंने इन सब के साथ में मिलके इस कंपनी का फाउंडेशन किया था। तो चलिए अब हम लोग जानते हैं आरएफएम मॉडल का इस्तेमाल सीआरएम में कैसे किया जाता है, आरएफएम मॉडल क्या है, कैसे इसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं सीआरएम में। एक एक पॉइंट को मैं बहुत ही डिटेल में बताऊंगा बच्चों, तो आप लोग स्किप नहीं करिएगा, नहीं तो कुछ भी नहीं समझ में आएगा। पीछे लेक्चर्स को फॉलो कीजिए, सीआरएम के बेसिक्स को समझने के बाद ही ये आपको समझ में आएगा, तो आप लोग को पीछे लेक्चर्स को फॉलो करने के बाद ही ये लेक्चर देखना है। तो आरएफएम जो है इसका फुल फॉर्म है recency, frequency and monetary value. तो रिसेंसी, फ्रीक्वेंसी और मॉनेटरी वैल्यू के बारे में, आरएफएम के बारे में Jan Roelf Bult and Tom Winsbeek ने अपने article issue of marketing science में 1995 में पब्लिश किया था। तो वहाँ से जो है आरएफएम मॉडल को हम लोगों ने लिया है और अपने सीआरएम सॉफ्टवेयर में इसको इस्तेमाल किया है। तो आरएफएम जो है वो चार तरीकों से मॉडिफाइड है बच्चों। पहला जो मॉडिफिकेशन है इसका आरएफडी, यानी कि रिसेंसी, फ्रीक्वेंसी एंड ड्यूरेशन। तो रिसेंसी, फ्रीक्वेंसी एंड ड्यूरेशन हम लोग क्या देखते हैं बच्चों? रिसेंसी का मतलब है कि हमारे कंपनी का कोई भी प्रोडक्ट कितना रिसेंट कोई भी कस्टमर खरीदता है। जैसे कि अगर आज जो है 25 तारीख है, तो अगर, अ, 24 तारीख को वो लिया है तो वो हमारे लिए मोस्ट रिसेंट है। और कितना फ्रीक्वेंट वो किसी प्रोडक्ट को खरीद रहा है, मतलब कितनी बार किसी प्रोडक्ट को खरीद रहा है। जैसे मान लीजिए अगर आज 25 तारीख है, जैसे मैंने आपको बताया, और अगर 24 तारीख को अगर हम साबुन लेके गए हैं किसी कंपनी से, तो साबुन तो वो बार बार नहीं खरीदेगा, उसको 10 दिन या 15 दिन का ड्यूरेशन चाहिए। तो इस तरीके से हर एक प्रोडक्ट का ड्यूरेशन अलग-अलग होता है। तो जो व्यक्ति हमारे कंपनी से कोई भी प्रोडक्ट जितनी बार खरीदेगा और जिस तरीके से खरीदेगा वो हमारे लिए इम्पोर्टेंट होगा। तो यहाँ पे हम लोग जो देखते हैं ये ई कॉमर्स वेबसाइट को स्टडी करने का तरीका है। जैसे कि ड्यूरेशन यहाँ पे लिखा है, मान लीजिए अगर हम अपने कंपनी का ऐड कर रहे हैं, या आप अगर विकीपीडिया पे सर्फिंग कर रहे हैं, फेसबुक पे सर्फिंग कर रहे हैं, या यूट्यूब पे सर्फिंग कर रहे हैं, तो कितने देर तक आप उसको सर्फ कर रहे हैं, उसमें आरएफडी जो है उसका रिकॉर्ड रखने में हेल्प करता है। अगला जो मॉडिफिकेशन है आरएफई, Recency frequency engagement. तो ये आरएफडी एनालिसिस का डिटेल्ड एनालिसिस है। आरएफडी जो मॉडल मैंने आपको बताया, जिसमें हम लोग फेसबुक सर्फिंग, यूट्यूब सर्फिंग या विकिपीडिया सर्फिंग का ड्यूरेशन का हम लोग रिकॉर्ड रखते हैं, तो उसका डिटेल्ड एनालिसिस इसमें किया जाता है रिसेंसी फ्रीक्वेंसी एंगेजमेंट में। जैसे कि फेसबुक के किस पेज को आपने कितनी बार खोला, कौन से पेज को आप लोग खोल रहे हैं, यूट्यूब में क्या चीज़ आप लोग देख रहे हैं, या विकीपीडिया में किस कंटेंट को आप लोग सर्च कर रहे हैं, कितनी देर तक सर्च कर रहे हैं, किस तरीके से सर्च कर रहे हैं, हर एक चीज़ का रिकॉर्ड इसमें रखा जाता है। अगला जो मॉडिफिकेशन है R F M I recency frequency monetary value and interaction. तो इसमें जो है हम लोग ये देखते हैं कि जो भी एडवर्टीजमेंट हमने अभी फ़िलहाल में किया है या मार्केटिंग कैंपेन किया है किसी प्रोडक्ट का, तो जो कस्टमर है वो कितना जल्दी इंटरेक्शन हमारे प्रोडक्ट से हुआ है या कहाँ कहाँ से इंटरेक्ट होके हमारे पास आ रहा है, इन सारी चीज़ों का रिकॉर्ड इस मॉडल के द्वारा रखा जाता है। अगला जो मॉडिफिकेशन है बच्चों, R M T R M R F M T C recency frequency monetary value time churn rate. तो इसमें हम लोग ये कैलकुलेट, ये जो है R R F M T C जो मॉडल है ये दिया गया था आई चैंग के द्वारा 2009 में। इस मॉडल के अंदर हम लोग ये कैलकुलेशन करते हैं कि अगर कोई कस्टमर हमारे पास से कोई प्रोडक्ट लेके गया है तो अगर जब हम किसी भी नए प्रोडक्ट्स का एडवर्टीजमेंट करेंगे या मार्केटिंग कैंपेन करेंगे तो इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है कि हमारे पास वो दोबारा आएगा। जैसे मान लीजिए अगर हमारे पास साबुन है तो साबुन का जब हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो साबुन की जब हम क्वालिटी को इम्प्रूव करें कि उसकी महक अच्छी है, वो हमारे आँखों को जलन नहीं देगी, हमारे स्किन को सॉफ्ट रखेगी, तो जब हम नए प्रोडक्ट को लेके आएंगे मार्केट में, उसका जब हम लोग मार्केटिंग कैंपेन चलाएंगे या हम लोग वेबसाइट पे इसका एडवर्टीजमेंट डालेंगे, तो अगर हमारे पास से वो साबुन लेके पहले ही गया हुआ है तो नए प्रोडक्ट को जब हम लॉन्च करते हैं तो हम वहाँ पे ये ऑब्जर्व करते हैं या ये कैलकुलेट करते हैं कि इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है कि वही कस्टमर हमारे पास दोबारा आके वो प्रोडक्ट लेके जाए। देखिए अब हम लोग समझते हैं रिसेंसी फ्रीक्वेंसी और मॉनेटरी वैल्यू क्या है बच्चों। तो रिसेंसी का मतलब होता है कि कितना रिसेंट किसी भी प्रोडक्ट को किसी भी कंपनी के द्वारा कौन से कस्टमर के द्वारा खरीदा गया है। जैसे मान लीजिए अभी आज अगर 25 तारीख है तो 24 तारीख वाला जो भी कस्टमर होगा वो हमारे लिए मोस्ट रिसेंट होगा। और फ्रीक्वेंसी का जो मतलब होता है बच्चों कि कितने बार वो प्रोडक्ट खरीद रहा है। मान लीजिए अगर वो हमारे दुकान से जो है राशन का सामान लेके जा रहा है, या टॉवल खरीद रहा है, या फिर चिप्स खरीद रहा है, तो वो कितनी बार खरीद रहा है। तो जितनी बार खरीदेगा, एक महीने में अगर वो दस बार हमारे कंपनी से किसी प्रोडक्ट को लेके जा रहा है तो हमारे लिए वो मोस्ट फ्रीक्वेंट कस्टमर है। और मॉनेटरी वैल्यू का मतलब होता है कि कोई भी कस्टमर जब हमारे कंपनी से प्रोडक्ट लेके जाता है तो वो कितना पैसा खर्च कर रहा है। जो भी पैसा खर्च कर रहा है, जो कस्टमर ज़्यादा अमाउंट में प्रोडक्ट को लेके जाएगा, ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करेगा, वो हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो यही सारे चीज़ों को हम लोग देखते हैं, most recent customer, most frequently purchase customer और ज़्यादा स्पेंड करने वाला कस्टमर जो कि हमारे कंपनी में ज़्यादा पैसे को स्पेंड करता है, तो वो हमारे लिए वैल्यूएबल कस्टमर होता है। उसको हम लोग ऑफर देते हैं, ऑफर्स दे के, नए नए ऑफर्स दे के कस्टमर को लुभाते हैं ताकि वो आगे तक बना रहे। और इसमें तीन टाइप के कस्टमर का हम लोग क्लासिफिकेशन करते हैं, न्यू कस्टमर और पावर ऑफ कस्टमर और लैप्स्ड कस्टमर। जो न्यू कस्टमर होते हैं वो जो पहली बार लेके गए हैं, पहली बार जब कोई कस्टमर हमारे प्रोडक्ट को लेके जाता है तो वो हम लोग R F M T C के द्वारा ये कैलकुलेट करते हैं और ये समझने की कोशिश करते हैं कि वो कस्टमर हमारे पास दोबारा आए, नहीं तो हम उसको ऑफर्स देंगे क्योंकि उसका डाटा हमारे पास पहले से मौजूद नहीं है। और एक वो कस्टमर होते हैं जिसका डाटा हमारे पास मौजूद होता है और उसी पे हम लोग अपने बिजनेस को रन करते हैं, उनको ऑफर्स देते हैं और तरह तरह की चीज़ों को बताते हैं, जैसे कॉम्बो पैक हो गया, इस तरह के ऑफर्स दी जाती है, या फिर एक के साथ एक फ्री हो गया, इस तरह के ऑफर्स को दी जाती है। और जो लैप्स कस्टमर है, लैप्स कस्टमर का मतलब होता है कि जो कस्टमर हमें छोड़ के चला गया, जैसे मान लीजिए एक या डेढ़ साल पहले वो कस्टमर हमारे पास से प्रोडक्ट्स को लेता था और एक डेढ़ साल से जब हम डाटा को एनालाइज करें तो देख रहे हैं वो कस्टमर हमारे पास आया ही नहीं, तो हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि कहीं वो प्रोडक्ट से हमारे शिकायत तो नहीं है, उसको क्या प्रॉब्लम हो गई। इन सारी चीज़ों को समझने के बाद उस कस्टमर को दोबारा हम लोग रिटर्न करने की कोशिश करते हैं। तो आर एफ एम मॉडल जो है बच्चों, ये मैंने आपको पहले ही बताया शुरुआत में कि ये मार्केटिंग एज को फॉलो करती है कि 80% of business is done by 20% of customer, यानी कि जो बीस कस्ट-, बीस परसेंट कस्टमर जो हमारे पास रिटर्न है वो सारे बिजनेसेस जो है हमारे 80% बिजनेस कर देती है। चलिए अब देखते हैं हम लोग कि आर एफ एम मॉडल के बारे में हम लोग समझ लिए पीछे इसका जो इस्तेमाल है कस्टमर लिस्ट का, वो हम लोग कैसे डिवीज़न करेंगे। तो जो भी पैरामीटर्स हमने पढ़े R F M, recency, frequency and monetary value, इसी पैरामीटर्स के आधार पे हम एक्सेल का इस्तेमाल करके या किसी अनदर टूल का इस्तेमाल करके इन सारे पैरामीटर्स को अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से हम डिवाइड कर लेते हैं।
जो भी कस्टमर हमारे पास मौजूद हैं। जैसे कि यहाँ आप लोगों को देख रहे होंगे कि रिसेंसी, फ्रीक्वेंसी और मॉनेटरी में टायर वन से लेकर टायर फोर तक मौजूद हैं। तो टायर वन वाले जो होंगे वो सबसे ज़्यादा पावरफुल होंगे और टायर फोर वाले जो होंगे वो कम पावरफुल कस्टमर्स होंगे। तो रिसेंसी का मतलब होता है कि कितना रिसेंट कोई भी कस्टमर किसी प्रोडक्ट को लेके गया है। जैसे आज ही अगर कोई हमारे पास से चिप्स लेके गया या हमारे पास से ऑयल लेके गया तो वो हमारे लिए मोस्ट रिसेंट कस्टमर हो जाएगा। और अगर वो वीक में लेके जाता है तो वो हमारे लिए टायर टू में आ जाएगा, और अगर मंथ में लेके गया तो टायर थ्री में आ जाएगा, और अगर पाँच महीने में या साल भर में लेके जाएगा तो वो हमारे लिस्ट रिसेंट कस्टमर्स में आ जाएगा। तो इस तरीके से हम कस्टमर का रिसेंसी का हम डिवीजन करते हैं। फ्रीक्वेंसी में क्या करते हैं कि जो प्रोडक्ट्स वो कस्टमर ले रहा है तो कितनी बार हमसे लेके जा रहा है, इस चीज़ का हम लोग इसमें रिकॉर्ड रखते हैं। जैसे मान लीजिए आज अगर वो चिप्स लेके गया तो चिप्स के सौ पैकेट लेके चला गया तो वो हमारे लिए मोस्ट रिसेंट कस्टमर हो गया। लेकिन अगर वो हमें प्रॉफिट ज़्यादा नहीं दे रहा है तो मॉनेटरी वैल्यू के टायर फोर में वो आएगा। जो कस्टमर हमें ज़्यादा प्रॉफिट देगा उसको हम टायर वन में रखेंगे। जैसे मान लीजिए कोई अगर एलसीडी टीवी ही लिया तो वो फ्रीक्वेंसी तो उसकी वन है, लेकिन उसमें हमें प्रॉफिट ज़्यादा हुआ तो उसको हम टायर वन में रखेंगे या टायर टू में रखेंगे। अगर उससे हाईली स्पेंडेबल कोई कस्टमर आ गया जो ज़्यादा प्रॉफिट हमें दे के जा रहा है तो वो टायर वन में आ जाएगा। तो इस इस हिसाब से हम कस्टमर की कैटेगरी को डिवाइड करते हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर कोई कस्टमर का बर्थडे पड़ा है तो बर्थडे में वो हमारे पास सामान जो है ज़्यादा लेके गया और हमें ज़्यादा प्रॉफिट भी दे के गया, भले वो मोस्ट रिसेंट कस्टमर नहीं है लेकिन उसकी फ्रीक्वेंसी जो है उस टाइम पे ज़्यादा थी, उस डेट पे ज़्यादा थी फ्रीक्वेंसी, और हमें उस डेट पे वो मॉनेटरी वैल्यू भी ज़्यादा दे के गया। तो हम लोग इससे क्या करेंगे, किसी भी कस्टमर को टारगेट कर सकते हैं ईयर वाइज, मंथ वाइज या वीक वाइज। ये आरएफएम मॉडल इतना हेल्पफुल है कि पर डे के हिसाब से हमें किस कस्टमर को या वीक के हिसाब से या मंथ के हिसाब से किस कस्टमर को टारगेट करना है, ये हेल्प करता है। और ये जितने भी पैरामीटर्स हैं एक दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं है, तो ज़रूरी नहीं है कि जो मोस्ट रिसेंट कस्टमर है वो हमारा मोस्ट फ्रीक्वेंट कस्टमर होगा और हाईली स्पेंडेबल कस्टमर होगा। जैसे कि मान लीजिए मैंने आपको बताया कि जो आज लेके गया, अगर वो सौ रबर बैंड लेके गया तो हमें दस ही रुपये का प्रॉफिट दिया, तो मॉनेटरी वैल्यू में वो चार पे आ गया। लेकिन अगर कोई कस्टमर हमारे पास परसों लेके गया तो वो हम टायर थ्री में डाल देंगे उसको, तो टायर थ्री में डाल, लेकिन अगर वो हमारे पास से ऑयल लेके गया है तो ऑयल अगर वो हमसे दस बार लेके गया है तो वो मोस्ट फ्रीक्वेंट में आ गया, तो मोस्ट फ्रीक्वेंट में, और अगर उसने हमें ज़्यादा प्रॉफिट दिया है तो वो हाईएस्ट हाईएस्ट स्पेंडेबल में आ जाएगा, यानी कि टायर वन में आ जाएगा। तो इस तरीके से हर एक कस्टमर के ऊपर हम टारगेट कर सकते हैं, उसको कैटेगरी वाइज डिवाइड कर सकते हैं कि कौन से कस्टमर हमारे प्रोडक्ट को कब खरीदता है, किस बेसिस पे खरीदता है, कितना हमें प्रॉफिट दे रहा है। तो ये एक पैरामीटर्स हैं जिसके बेसिस पे हम सेलेक्टिव कस्टमर्स को टारगेट करते हैं। देखिए बच्चों, हमने आरएफएम मॉडल के बारे में बहुत ही डिटेल में पढ़ा, रिसेंसी, फ्रीक्वेंसी और मॉनेटरी वैल्यू के बारे में मैंने आपको बताया। और हमने जब कस्टमर का सिलेक्शन कर लिया, सेलेक्टिव कस्टमर को टारगेट कर लिया, उसके आधार पर जितनी भी बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं जो भी आरएफएम मॉडल का इस्तेमाल कर रही हैं, ये टाइम मैनेजमेंट के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। और उसके आधार पर ये कस्टमर को कैटेगराइज करती है कि उसके लिए बेस्ट कस्टमर कौन है, हाई स्पेंडिंग न्यू कस्टमर कौन है और lowest spending active loyal customer कौन है और चर्न बेस्ड कस्टमर कौन है। तो जो भी बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं बच्चों, जैसे फेसबुक का आप लोग इस्तेमाल करते हैं, यूट्यूब देखते हैं या गूगल देखते हैं, तो ये क्या करती है, ये अपने कस्टमर को सेकेंड, मिनट और घंटे या वीक या डे के हिसाब से कैटेगराइज करती है ताकि अपने एडवर्टीजमेंट को प्रॉपरली कर सके। तो टाइम मैनेजमेंट के लिए आरएफएम मॉडल बहुत ही इफेक्टिव है बच्चों। एकदम समझ लीजिए कि सीआरएम का ये हार्ट है, इससे इंपॉर्टेंट कुछ है ही नहीं आरएफएम मॉडल। इसके द्वारा आप हर एक चीज़ कर सकते हैं, किसी भी कस्टमर को कैसे टारगेट करना है, किस तरीके के उसको ऐड दिखाना है, कब दिखाना है। कि जैसे फेसबुक में देखा होगा आप लोग, आप लोगों ने कि आपका बर्थडे आने वाला होता है उससे पहले ही डिस्प्ले होने लगता है। तो इससे क्या होता है कि आपको बहुत सारे विशेष आते हैं जब आपके बर्थडे होते हैं। तो फेसबुक जो है अपने कस्टमर को लुभाता है, अपने कस्टमर को खुश रखता है ताकि अपने ऐड को वो कर सके। यूट्यूब भी यही करती है क्योंकि अब उसको अपना ऐड दिखाना है, गूगल को भी अपना ऐड दिखाना होता है और ट्विटर जो है वो भी इसका इस्तेमाल करती है। तो आरएफएम मॉडल आप लोग समझ चुके होंगे कि कितना इफेक्टिव है। किसी भी सीआरएम कंपनी, जो सीआरएम सॉफ्टवेयर है या जितनी भी बड़ी-बड़ी कंपनी हो गई या छोटे-छोटे बिजनेसेस हो गए, इस मॉडल का इस्तेमाल बहुत ही बारीकी से करती है। तो बेस्ट कस्टमर जो हो गए, इसका ग्रुप जो है टायर वन, टायर वन वाले जितने भी कस्टमर होंगे, रिसेंसी, फ्रीक्वेंसी और मॉनेटरी, वो बेस्ट कस्टमर में आ जाएंगे। और हाई स्पेंडिंग कस्टमर जो हैं वो रिसेंसी उसकी ज़्यादा होगी, मोस्ट फ्रीक्वेंट टायर यानी कि वन टाइम स्पेंड अगर वो कर रहा है, न्यू कस्टमर है तो वन टाइम स्पेंड कर रहा है तो टायर फोर में है फ्रीक्वेंसी में, और उसकी मॉनेटरी वैल्यू ज़्यादा है, हमें ज़्यादा प्रॉफिट दे रहा है तो वो हाई स्पेंडिंग कस्टमर होगा। ऐसे ही अगर हम वन फोर टू को देखें, यानी कि वो एक बार हमारे पास से सामान लिया, वन ट्रांजेक्शन किया और उसकी जो मॉनेटरी वैल्यू है वो कम है, यानी कि टू टायर है, तो वो भी हमारे लिए प्रॉफिटेबल है, तो वो भी जो है हमारे लिए हाई स्पेंडिंग न्यू कस्टमर हो जाएगा। Lowest spending active loyal customer जो है वो सारे टायर वन में आएंगे रिसेंसी में, और फ्रीक्वेंसी का जो टायर है वो डिफर करेगा मॉनेटरी वैल्यू का। जैसे कि वन वन थ्री है तो वन वन थ्री का मतलब रिसेंसी में ये वन पे है और फ्रीक्वेंसी में भी वन है, यानी कि मोस्ट फ्रीक्वेंट कस्टमर है। लेकिन मॉनेटरी वैल्यू में जो है वो टायर थ्री पे है, यानी कि मॉनेटरी वैल्यू में टायर वन टू से हमें कम प्रॉफिट दे रहा है, इसीलिए ये लो स्पेंडिंग कस्टमर हो गए। थ्री और फोर वाले लोवेस्ट हैं तो ये लो, लोवेस्ट स्पेंडिंग कस्टमर होंगे, तो फोर वाला भी इसमें हम लोग ले लेंगे वन वन फोर।
अब चर्न बेस्ड कस्टमर जो है, इस सेगमेंट में हम लोग कौन से ग्रुप को लेंगे, जो हमारे लिए लीस्ट रिसेंट कस्टमर होगा, जो चार नंबर का कस्टमर होगा टायर वन का रिसेंसी का, और जो हमारे लिए मोस्ट फ्रीक्वेंट हो गया और मॉनेटरी वैल्यू ज़्यादा दे रहा है, तो वो हमारे लिए क्या होगा, चर्न बेस्ड कस्टमर होगा। और फोर टू वन हो गया, फोर जो है टायर रिसेंसी में लिस्ट रिसेंट को ही लेके चलेंगे, लेकिन फ्रीक्वेंसी और मॉनेटरी वैल्यू को चेंज करेंगे। तो फ्रीक्वेंसी वाला क्या, फर्स्ट वाला और फर्स्ट वाला ले लेंगे मॉनेटरी वैल्यू का। फोर वन टू हो गया, फोर टू वन हो गया, फोर टू टू हो गया। तो ये जितने भी कस्टमर हैं जो इस ग्रुप में आ रहे हैं, ये हमारे लिए चर्न बेस्ड कस्टमर हैं। तो आरएफएम मॉडल बच्चों आप लोग को बहुत ही अच्छे समझ में आ गया होगा। Thank you for watching my video. इस वीडियो से जुड़ी हुई कोई भी डाउट है तो हमें आप कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। वहां से आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा या आप लोग नोट्स बना लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।